मैं बस एक चीज जानना चाहती हूँ, कि जब आपको सच में किसी इनसान से या चीज से चोड़ पहुंची हो, या परिस्थितियों से या लोगों से, तो अगर हमने चीजों को बात करके सुलजाने की एक कोशिश कर ली हो, तो उनसे दूरी बना लेना कितना सही या गलत होग तो जब आप चोड़ पहुंचाने की बात करती हैं, तो कोई आपको शारिरिक चोड़ पहुंचा सकता है, आपको जख्मी कर सकता है, वो एक अलग बात है मानसिक रूप से सारी पीड़ा आपकी वज़े से हो रही है, किसी और की नहीं, अपनी वज़े से, कोई कुछ कर रहा है जो उन्हें पसंद है और आपको चोड़ पहुंच रही है हम उस पर आएंगे, पर पहली बात है कि आपको चोड़ क्यों पहुंच रही है अगर आप भागने लगी तो आपको हर किसी से भागना पड़ेगा क्योंकि हर कोई आपको चोट पहुंचाएगा ऐसा कोई perfect इंसान नहीं होता जो आपको दुख नहीं देगा हर इंसान आपको दुख देगा अगर आप किसी perfect सफेद घोले पर बैठे राजकुमार का इंतिजार कर रही है तो ऐसा कोई आदमी नहीं होता, मेरा विश्वास कीजिए आप कर सकती है, मैं या बहुत टाइम से हूँ ऐसा कोई आदमी या औरत नहीं है जो perfect हो मैं चाता हूँ कि आप पीछे मुड़कर देखें, आज आप यहां गुजरात में हैं तो यहां कृष्णी के लिए इतने बड़े-बड़े उच्जव होते हैं, मैं कह रहा हूँ ऐसा आदमी भी, उनके लिए ठीक नहीं था, उनके आस-पास वालों के लिए तो कहीं पर भी कोई perfect इंसान नहीं होता तो वो, वो आपको दुख नहीं देते, वो बस वही कर रहे हैं, जो उन्हें सबसे बड़िया आता है आपको चोट पहुँच रही है, है ना जट तक कि वो आप पर वार नहीं कर रहे हैं, अगर वो आपको चाकू से मारने लगे तो आपको बिल्कुल दूर जाना चाहिए वहाँ नहीं रहना चाहिए और वो कुछ बोल रहे हैं, वो जो बोल रहे हैं, वो क्यों बोल रहे हैं, उन्हें बस उतना हीं पता है आपको किसी माहौल में नहीं रहना होता है इसलिए नहीं कि आपको कोई दुख पहुचा रहा होता है बलकि इसलिए कि कुछ माहौल ऐसे होते हैं जो आपको कारगर नहीं होने देते मैं कुछ करना चाहता हूँ एक खास माहौल में ये कारगर नहीं होगा तो मैं अपनी उर्जा वहां पर बाद नहीं करना चाहता, मैं कहीं और चला जाओंगा पर इसलिए नहीं कि वो मुझे चोट पहुँचाएंगे अगर वो आपको शूट करने वाले हैं तो आपको दूर जाना चाहिए, नहीं तो क्यों?